ओके, तो गाइस अगर आप भी किसी एक ही स्कूल या फिर कॉलेज से क्लास 10th, 11th and 12th तीनों क्लियर कर रहे हैं या करने वाले हैं, तो आप लोगों के माइंड में ये कंफ्यूजन होगा। और साथ में हमारे एक सब्सक्राइबर भी है जिन्होंने ये कमेंट किया था कि सर 10th और 12th दोनों अगर एक ही स्कूल कॉलेज से कंप्लीट करते हैं तो हमें क्या क्या document मिलेगा। जाहिर सी बात है सभी को ये कंफ्यूजन होता है फर्स्ट टाइम में कि अगर हमारा स्कूल कॉलेज दोनों एक ही है, जहां हमने 10th भी किया है 12th भी किया है, तो वहां से क्या क्या document मिलेगा। आज के इस वीडियो में हम डिटेल्स में बात करेंगे। जो भी बच्चे जो है इस तरीके के कंडीशन में है वो इस वीडियो को पूरा देखें, अदरवाइज जो अलग अलग में है वो स्किप कर सकते हैं या फिर इंफॉर्मेशन के लिए पूरा वीडियो देख सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के कमेंट पे ही वीडियो को पिक किया जाता है और वीडियो को बनाया जाता है। अब चलिए बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले हम क्लास 10th के बारे में, ठीक है। क्लास 10th pass out होने के बाद आप जाते हैं 11th में, 11th के बाद 12th में। तो सबसे पहले यहाँ पे क्लास 10th में आपको क्या क्या document मिलेगा ये जानना आप लोगों के लिए जरूरी है। देखिए अगर आप एक ही स्कूल में हैं तो वहां पे आपको SLC, marksheet, provisional certificate, migration certificate भी क्लास 10th में मिलेगा, लेकिन वो आपको कहने के ऊपर है। अगर आप नहीं बोलते हैं माइग्रेशन के बारे में और नहीं बोलते हैं SLC के बारे में, तो फिर वो SLC और माइग्रेशन फिर आपका उसी स्कूल कॉलेज में जमा हो जाएगा जहां आप स्टडी कर रहे हैं। मीन्स कि 11th 12th भी आपको वहीं से करना है, तो जाहिर सी बात है माइग्रेशन और SLC वहीं जमा हो जाएगा। आपको मिलेगा सिर्फ marksheet, provisional, admit card, registration card जो कि सभी बच्चों को मिलता है वो आप लोगों को मिलेगा, बट आप लोगों को SLC और माइग्रेशन नहीं मिलेगा अगर आप उसी स्कूल कॉलेज में 11th and 12th करने वाले हैं तो। अब यहाँ पे बात करते हैं कि 10th में हमें क्या क्या मिला। मार्कशीट मिला, प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिला और आप लोगों का रजिस्ट्रेशन कार्ड हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, ये सभी चीज मिलेगा, ठीक है। SLC नहीं मिलेगा, माइग्रेशन नहीं मिलेगा अगर उसी स्कूल कॉलेज में है तो। अब यहाँ पे एक सर्टिफिकेट है जिसको बोलते हैं डिग्री सर्टिफिकेट क्लास 10th का, वो आप लोगों को मिलेगा, बट वो जो है 3 से 4-5 महीने के बाद आता है। तो आप अपना मार्कशीट लेके जाइएगा तो आपको वो मिल जाएगा, ठीक है, वो ओरिजिनल सर्टिफिकेट जो होता है वो। अब यहाँ पे बात करते हैं क्लास 12 में आप लोगों को क्या क्या सर्टिफिकेट मिलेगा क्लास 12 पास आउट होने के बाद, अगर आप उसी स्कूल कॉलेज से हैं तो। देखिए अब आप क्लास 12 वहां से पास आउट हो जाते हैं तो अब आपको यहाँ पे जो है समझने वाली बात है कि कौन कौन सा सर्टिफिकेट आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। सबसे पहला आप लोगों का जो है मार्कशीट होगा, दूसरा होगा CLC जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है लेना, तीसरा है माइग्रेशन, ये भी आप लोगों को बोल के लेना पड़ेगा सर हमें माइग्रेशन चाहिए। चौथा हो गया आप लोगों का प्रोविजनल, पांचवा हो गया आप लोगों का वहां से जो रजिस्ट्रेशन बनाया रजिस्ट्रेशन कार्ड वो, और एडमिट कार्ड वो तो पहले ही आप लोगों को मिल जाता है।
ये पांचों डॉक्यूमेंट आपको लेना बहुत ही जरूरी है। फिर से मैं रिपीट कर दूं, मार्कशीट, माइग्रेशन, CLC जिसको कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट बोलते हैं, ठीक है, ये लेना बहुत ही ज्यादा जरूरी है आगे ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने के लिए। उसके बाद आप लोग का हो गया प्रोविजनल और रजिस्ट्रेशन कार्ड। ये पांचों डॉक्यूमेंट मस्ट है आप लोगों को लेना। अगर आप लोग के टीचर नहीं देते माइग्रेशन तो आप बोलिए, हो सकता है कि बहुत सारे बच्चे क्लास 12 के बाद अपना जो है बोर्ड चेंज करें, CBSE से BSEB में या BSEB से CBSE में, दोनों बोर्ड में यह लागू होता है कि माइग्रेशन आपको लेना है। अगर मिल रहा है तो ठीक है, नहीं मिल रहा है तो बोल के हम अपना बनवाएंगे माइग्रेशन, क्योंकि अगर माइग्रेशन नहीं होगा तो आप बोर्ड चेंज नहीं कर सकते हैं। बिहार बोर्ड से सेंट्रल बोर्ड या सेंट्रल बोर्ड से बिहार बोर्ड में आने के लिए आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट बहुत ही ज्यादा जरूरी है लेना। तो I hope इस वीडियो से आप लोग का जो कंफ्यूजन, डाउट और जिसने भी ये कमेंट किया था कि सर सेम क्लास अगर हम एक ही स्कूल में 10th, 11th, 12th करते हैं तो क्या क्या document मिलेगा, उनका ये जो है डाउट क्लियर हो गया होगा। और हाँ, उनको ये भी बता दूं कि क्लास 10th का SLC जो है वो आपको नहीं मिलेगा। अगर आप चाहोगे तो उसका फोटो कॉपी करवा सकते हो, बाकी ओरिजिनल तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से वहीं जमा हो जाता है जहां आपका एडमिशन होगा क्लास 11th में। कंफ्यूजन डाउट क्वेरीज था वो क्लियर हो गया होगा। अदरवाइज कोई भी कंफ्यूजन डाउट क्वेरीज है तो नीचे कमेंट कीजिए, साथ में वीडियो को लाइक कीजिए अगर पसंद आया तो। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा इसी तरीके के वीडियोस को देखने के लिए।